आज हम Compound Proportion मिश्र समानुपात के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी तरह के कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज हम ऐसे क्वेश्चन का ऐसा शॉर्ट ट्रिक सीखेंगे जिससे आप कम से कम समय में ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर ले ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इससे पहले हमने वीडियो के पार्ट वाइज इस चैप्टर के कई तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखा है। सभी वीडियो के पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। ये हमारा पहला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति पाँच बटा आठ काम को दस दिन में समाप्त कर सकता है, इस दर से पूरे कार्य को समाप्त करने में कितने दिन और लगेंगे। यहाँ पे पहले लाइन में वर्क दिया गया है पाँच बटा आठ काम वो करता है, कितने दिन में करता है, डे दिया गया है दस दिन में करता है। ये काम है और ये दिन है, इसे हम डी लिखते हैं, इसे डब्ल्यू लिखते हैं। और बोला गया है कि इस दर से पूरे कार्य को समाप्त करने में कितने दिन और लगेंगे। पूरा कार्य का मतलब क्या होगा, यहाँ पे हम डब्ल्यू क्या लेंगे, पूरा कार्य का मतलब होगा यहाँ पे एक काम, टोटल काम हमारा एक है, एक काम को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे ये हमें बताना है। ये वर्क वन है जिसे हम डब्ल्यू वन बोलेंगे, ये डी वन है, ये डब्ल्यू टू है, ये डी टू है। इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसे करेंगे, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, W one into D one equal to W two into D two. ये पहले लाइन वाला है डब्ल्यू वन और डी वन, और ये दूसरे लाइन वाला है W two into D two. दोनों को हमने इक्वल किया है। पार्ट वन वाले वीडियो में आपको बेसिक कंसेप्ट मिल जाएगा इस चैप्टर का, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप जरूर देख ले। वहां पे पूरा बेसिक कंसेप्ट बताया गया है इस चैप्टर का। यहाँ पे हमने क्या लिखा है, W one into D one equal to W two into D two. यहाँ पे दो लाइन है, दो लाइन को हमने, दो कंडीशन को हमने इक्वल किया है। पर हम यहाँ पे क्या करेंगे, वर्क हमेशा ऑपोजिट होता है। दूसरे लाइन वाला जो वर्क है, जो डब्ल्यू टू है, वो पहले लाइन में हम लिखेंगे गुना डी वन इक्वल टू, ये डब्ल्यू वन जो है वो दूसरे लाइन में आ जाएगा W one into D two. अब हम इस फॉर्मूले के हिसाब से इसे पुट कर देंगे। डब्ल्यू टू क्या है, डब्ल्यू टू है एक काम, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक गुना डी वन क्या है हमारा, डी वन ये वाला है दस दिन, तो दस दिन लिखेंगे यहाँ पे। डब्ल्यू वन क्या है हमारा, डब्ल्यू वन है हमारा पाँच बटा आठ, तो यहाँ पे लिखेंगे पाँच बटा आठ गुना डी टू हमें फाइंड आउट करना है, ये हमें निकालना है, तो यहाँ पे हम डी टू ऐसे छोड़ देते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, डी टू हमें निकालना है, तो ये वाला जो पोर्शन है जो यहाँ पे गुना के फॉर्म में है डी टू के साथ, वो यहाँ आ जाएगा और उल्टा हो जाएगा, मतलब कि डिवाइड हो जाएगा। तो एक गुना 10 गुना ये हो जाएगा आठ बटा में पाँच। तो इसे कटाएंगे, पाँच से दस दो बार में कट जाएगा, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा दो गुना आठ इक्वल टू सोलह दिन। पर ये हमारा आंसर नहीं है, ऑप्शन में सोलह दिन नहीं दिया गया है। यहाँ पे बोला गया है कि पूरे कार्य को समाप्त करने में कितने दिन और लगेंगे, तो सोलह दिन तो हमने निकाला है टोटल, मतलब कि पूरा एक काम कंप्लीट करने में सोलह दिन लगेगा। तो यहाँ पे पाँच बटा आठ काम दस दिन में पूरा हो चुका है, तो सोलह से हम दस को अगर माइनस कर दे तो छः दिन हो जाएगा हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन Compound Proportion से पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि यदि 80 व्यक्ति चौंसठ मीटर लंबी खाई 16 दिन में खोद सकते हैं तो 60 व्यक्ति ऐसे ही 18 मीटर लंबी खाई को कितने दिन में खोद सकेंगे। यहाँ पे पहले लाइन में बोला गया है क्या क्या है, एम वन है, उसके बाद डब्ल्यू वन है, उसके बाद डी वन है। एम वन है 80 व्यक्ति चौंसठ मीटर लंबी खाई को 16 दिन में खोद सकते हैं। उसके बाद दूसरे लाइन में क्या है, एम टू है, मतलब कि 60 व्यक्ति ऐसे ही 18 मीटर लंबी खाई को, मतलब यहाँ पे डब्ल्यू टू दिया गया है, 18 मीटर लंबी खाई को कितने दिन में खोदेंगे, यहाँ पे डी टू हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हम कैसे लिखेंगे, M one into W one into D one equal to M two into W two into D two. पर यहाँ पे डब्ल्यू वन जो है वो डब्ल्यू टू के स्थान पे होगा और डब्ल्यू टू जो है वो डब्ल्यू वन के स्थान पे होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा डब्ल्यू टू और यहाँ पे हो जाएगा डब्ल्यू वन। अब हम वैल्यू पुट करेंगे, एम वन मतलब कि यहाँ पे 80 गुना डब्ल्यू टू यहाँ पे क्या है 18 है, तो यहाँ पे हम पहले लाइन में लिख देंगे 18 गुना डी वन क्या है 16 है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 16 इक्वल टू एम टू क्या है 60 व्यक्ति है, तो 60 व्यक्ति कितने मीटर लंबी खाई को 18, तो 18 हमने यहाँ पे लिख दिया है, ये डब्ल्यू टू है। और यहाँ पे डब्ल्यू वन लिखेंगे चौंसठ मीटर लंबी खाई गुना डी टू जो है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डी टू निकालने के लिए ये पोर्शन के नीचे ये दोनों आ जाएंगे, 80 गुना 18 गुना 16 बटा में 60 गुना चौंसठ, ये दोनों जो है 60 और 64 वो इसके नीचे आ जाएंगे, मतलब कि इसके नीचे आ जाएंगे। अब हम कटा सकते हैं, सोलह चौका चौंसठ, जीरो जीरो कट जाएगा, छः से अठारह तीन बार में कट जाएगा, चार से आठ दो बार में कट जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा दो और तीन, तो दो और तीन का गुना करेंगे तो हमें मिलेगा छः दिन, छः दिन हो जाएगा हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
इस क्वेश्चन में बोला गया है कि 30 व्यक्ति 6 घंटे प्रतिदिन कार्य करके 24 दिन में 1500 खिलौने बनाते हैं। कितने दिन में 18 व्यक्ति 8 घंटा प्रतिदिन कार्य करके 1800 खिलौने बनाएंगे। यहाँ पे क्या क्या दिया गया है, पहले लाइन में एम वन और टी वन छः घंटा दिया गया है तो उसे हम टाइम लेंगे टी वन, उसके बाद डी वन और डब्ल्यू वन। एम वन कितना है, तीस व्यक्ति छः घंटे प्रतिदिन काम करके चौबीस दिन में पंद्रह सौ खिलौने बनाते हैं। सेकंड में सेम दिया गया है और बोला गया है कि कितने दिन में 18 व्यक्ति 8 घंटे प्रतिदिन कार्य करके 1800 खिलौने बनाएंगे। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, M one into T one into D one into यहाँ पे होगा डब्ल्यू टू इक्वल टू यहाँ पे होगा M two into T two into D two और यहाँ पे हो जाएगा डब्ल्यू वन। अब हम इस फॉर्मेट में पुट कर लेंगे अंक को। यहाँ पे दिया गया है कि 30 व्यक्ति 6 घंटे प्रतिदिन काम करके 24 दिन में 1500 खिलौने बनाते हैं, तो ये 1500 होगा यहाँ पे, ये डब्ल्यू वन है तो दूसरे लाइन में लिखेंगे इक्वल टू, दूसरे लाइन में क्या बोला गया है, कितने दिन में 18 व्यक्ति, एम टू है 18 व्यक्ति 8 घंटे प्रतिदिन काम करके कितने दिन में बनाएंगे 1800 खिलौने, तो 1800 यहाँ पे हम लिखेंगे, ये डब्ल्यू टू है। डी टू का मान निकालेंगे तो ये जो है 18, 8 और 1500 वो इसके नीचे आ जाएगा, तो डी टू इक्वल टू हम लिखेंगे 30 गुना छः गुना चौबीस गुना अठारह सौ बटा में यहाँ पे होगा 18 गुना आठ गुना पंद्रह सौ। अब हम इसे कटा सकते हैं, ये दोनों जीरो ये दोनों जीरो आपस में कट जाएंगे, 18 18 से कट जाएगा, 8 से 24 तीन बार में कटेगा और 15 से 30 दो बार में कटेगा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या क्या बचा है, दो गुना छः गुना तीन, तो छः दूनी बारह, बारह तिहाई होता है छत्तीस, तो छत्तीस दिन में काम पूरा हो जाएगा, तो छत्तीस दिन हो जाएगा हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन मिश्र समानुपात से सभी तरह के कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि पांच व्यक्ति साठ घंटे प्रतिदिन काम करके एक प्रवेश सूची आठ दिन में तैयार कर सकते हैं। इस कार्य को चार दिनों में पूरा करने के लिए दो व्यक्ति और सम्मिलित किए गए तो उन्हें प्रतिदिन कितने घंटे काम करना पड़ेगा। यहाँ पे क्या-क्या दिया गया है, यहाँ पे एम वन दिया गया है जो कि पाँच व्यक्ति है, टी वन दिया गया है जो प्रतिदिन सात घंटे काम करते हैं और एक प्रवेश सूची आठ दिन में तैयार कर लेते हैं, डी वन दिया गया है आठ घंटा। उसी तरह यहाँ पे एम टू हम क्या लिखेंगे, बोला गया है कि इस कार्य को चार दिनों में पूरा करने के लिए दो व्यक्ति और सम्मिलित किए गए, पांच व्यक्ति पहले थे, दो व्यक्ति और लाए गए, तो five plus two equal to सात व्यक्ति टोटल हो गए।
कितने घंटे प्रतिदिन काम करने पड़ेंगे ये हमें मालूम करना है, तो टी टू हमें फाइंड आउट करना है। और डी वन दिया गया है कि इस कार्य को चार दिनों में पूरा करने के लिए दो व्यक्ति और सम्मिलित किए गए हैं, तो अब डी वन हो जाएगा चार दिन। आठ दिन के जगह पे ये काम हमें चार दिन में पूरा करना है और बताना है कि सात व्यक्ति जो है वो प्रतिदिन कितने घंटे करके काम करेंगे तो चार दिन में काम पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे M one into T one into D one, यहाँ पे वर्क नहीं दिया गया है तो वर्क हम नहीं लिखेंगे, equal to M two into T two into D two. M one T one D one हम लिखेंगे पाँच सात और आठ, तो यहाँ पे लिखेंगे पाँच गुना सात गुना आठ। एम टू है सात व्यक्ति, टी टू हमें फाइंड आउट करना है और डी टू चार दिन है तो चार हम यहाँ पे लिख देंगे। टी टू निकालना है तो ये दोनों जो है सात गुना चार वो इसके नीचे आ जाएंगे, तो लिखेंगे पाँच गुना सात गुना आठ बटा में सात गुना चार, सात सात कट जाएगा आपस में, चार से आठ दो बार में कट जाएगा, तो यहाँ पे पाँच गुना दो बचा है तो हमारा आंसर हो जाएगा दस घंटा। दस घंटा हो जाएगा हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि पंद्रह आदमी एक कार्य को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, दो दिन बाद नौ और आदमी उसी काम पर लगा दिए गए तो वे सभी मिलकर शेष बचे काम को कितने दिन में पूरा करेंगे। ये क्वेश्चन आप दो मेथड से बना सकते हैं। यहाँ पे बोला गया है कि पंद्रह आदमी एक कार्य को दस दिन में पूरा कर सकता है, दो दिन बाद नौ और आदमी उसी काम पर लगा दिए गए, तो अगर पंद्रह आदमी दस दिन में एक काम को पूरा कर लेता है तो एक दिन में कितना काम पूरा होगा, एक बटा में दस काम पूरा होगा। उसी तरह दो दिन बाद नौ और आदमी लगाए गए तो दो दिन में कितना काम पूरा हुआ था, एक बटा में दस गुना दो हो जाएगा, दो से दस पाँच बार में कट जाएगा, मतलब कि दो दिन में एक बटा पाँच काम पूरा हो चुका था पंद्रह आदमी के द्वारा। शेष काम कितना बचा है, शेष काम बचा है एक माइनस एक बटा में पाँच, टोटल काम है एक, उससे एक बटा पाँच माइनस करेंगे तो पाँच एकम पाँच, पाँच से एक माइनस करेंगे यहाँ पे बचेगा चार बटा में पाँच। इस शेष काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे M one into D one into W two, W one जो है वो दूसरे लाइन में होगा, equal to M two into D two into W one. तो एम वन क्या है, एम वन लेंगे हम कि पंद्रह आदमी दो दिन में कितना काम कर लेते हैं, एक बटा पाँच काम कर लेते हैं। दो दिन काम हो चुका है पंद्रह आदमी के द्वारा, जो कि एक बटा पाँच काम था, तो ये एक बटा पाँच काम जो है डब्ल्यू वन वो यहाँ पे हम लिखेंगे। एम टू कितना होगा हमारा, मैन कितना होगा, पंद्रह आदमी पहले थे, दो दिन बाद नौ और आदमी लगा दिए गए तो पंद्रह नौ होता है चौबीस, मतलब कि चौबीस आदमी टोटल अब हो गए हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे चौबीस आदमी कितने काम को करेंगे? चार बटा पाँच काम शेष है, ये डब्ल्यू टू है तो ये पहले लाइन में होगा, चार बटा पाँच हम यहाँ पे लिखेंगे। कितने दिन में करेंगे ये बताना है, डी टू फाइंड आउट करना है। तो डी टू हमें निकालना है, इसके नीचे ये दोनों आ जाएंगे। हम क्या लिखेंगे, पंद्रह गुना दो गुना चार बटा में पाँच गुना ये चौबीस इसके नीचे आ जाएगा तो एक बटा में चौबीस लिख सकते हैं, ये उल्टा हो जाएगा तो गुना पाँच हम लिख सकते हैं। तो पाँच पाँच कट जाएगा, दो से चौबीस बारह बार में कट जाएगा, चार से बारह तीन बार में कट जाएगा, तीन से पंद्रह पाँच बार में कट जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा पाँच दिन, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये एक मेथड है बनाने का, और एक मेथड है, तो चलिए हम दूसरा मेथड भी सीखते हैं। सेकंड मेथड क्या है, दूसरा मेथड क्या है हमारा, पंद्रह आदमी एक काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, तो पंद्रह आदमी द्वारा दस दिन में किया गया टोटल काम कितना होगा, पूरा कार्य कितना होगा, पंद्रह गुना दस करेंगे तो एक सौ पचास काम हमें मिलेगा पूरा दस दिनों में पंद्रह आदमी के द्वारा किया गया टोटल काम। यहाँ पे काम कितने दिन हुआ है, बोला गया है कि दो दिन बाद नौ और आदमी उसी काम पर लगा दिए गए, मतलब कि दो दिन काम हुआ है। कितने आदमी ने किया है, उसी पंद्रह आदमी ने दो दिन काम किया है, मतलब कि तीस काम को उन लोगों ने पूरा कर लिया है। अब क्या किया गया है, अब नौ और आदमी लाए गए हैं दो दिन के बाद, तो पहले थे पंद्रह आदमी, उसमें नौ और आदमी ला दिए गए हैं, तो अब हो गए हैं चौबीस आदमी। चौबीस आदमी शेष बचे काम को कितने दिन में पूरा करेंगे ये हमें बताना है। तो शेष काम कितना है, पंद्रह आदमी दस दिन में एक सौ पचास काम करेंगे, पर पंद्रह आदमियों ने दो दिन काम किया है, मतलब कि तीस काम किया है। तो शेष काम कितना होगा, एक सौ पचास से तीस को माइनस कर देंगे तो एक सौ बीस काम जो है वो शेष हमारे पास बच जाएगा। काम है एक सौ बीस और आदमी है चौबीस। हमें बताना है कि इस एक सौ बीस काम को चौबीस आदमी कितने दिन में पूरा कर लेंगे। तो हम सिंपल टोटल काम को चौबीस आदमी से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा पाँच दिन। पाँच दिन में चौबीस आदमी एक सौ बीस काम को पूरा कर लेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो इस दोनों में से कोई भी मेथड का यूज करके आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आज हमने जो क्वेश्चन सीखा वो ट्रिकी क्वेश्चन है, पर बेसिक क्वेश्चन है और सभी तरह के कॉम्पिटेटिव एग्जाम जैसे RAILWAY, BANK, SSC तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं।